पीले दात वाली बहू रंजना कब भी ब्रश नहीं करते थी उसे कितनी बार उसके माबाप ने डाटा लेकिन उसका कोई असर उस पर होता ही नहीं था जिस कारण से उसके दात पीले पीले हो जाते हैं शादी के बाद अरा बहू वैसे तो तुझ में कोई कमी नहीं है पर तेरे दात दात इतने पीले कैसे हैं बेटा कैसे मतलब कुछ सरजरी तुई न कराई है वो तो क्या नाम में ब्रश नहीं करती थी तो पीले हो गए तब क्या करो आप कहें तो लाल कर वालो या फिर काले यार ये क्या है क्यों मा से लड़ रही हो लड़ रही हूँ अरे मैं लड़ रही हूँ या ये बूल रही है कि दात पीले है पीले अरे तपस्या थोड़ी ना की है इन्हें पीले करने के लिए बगाइदा ब्रश नहीं किया है बिस साल तक तब जाकर जी कैसे बात कर रही हो ये उस वक्त तो पीले नहीं थे जब हम लोग तुम्हें देखने आये थे अरो तब साफ करवाली आ होगा डेंटिस्ट के पास जाकर अब देखो क्या से पीले पीले लग रहे है लंचना सास की तरफ कुस्टे से देखती है फिर शुरू हो गई पीले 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 तो तब भी थे जब मेरे हाथ का रसगुला उड़ा उड़ा कर खा रही थी और बोल रही थी लड़की नहीं गुणों का खजाना दे रहें भाई साबा अब वो लोग करते भी तु क्या करते पीली दाथ वाली बहु पल्ले पड़ी थी तो जेलना तो था ही एक दिन किर्टन में रंजना गाना गा रही थी अरा कामला बहान मा का दुआ रहा है या तो सब शुद्धों कराते हैं फिर अपनी बहु को ब्रश भी नहीं कराती तुम दूर से पीले पीले दाथ भक्ती में बाद आउट पन न कर रहा है अरे कोड़ दो साल के बच्ची थूड़ी ना लेकर आई हूँ मैं बहु बनाकर अच्छी खासी लड़की है अरे कैसे करवाओं ब्रश ये तो उसे खुद करना चाहिए न अब माबाप तो इसके जैसे तैसे इंजपता दिये ये नहीं सोचा कि सास कैसे संभालेगी सास बहु को लेकर घर आ जाती है लेकिन सोच लेती है कि आप इसे लेकर कहीं नहीं जाएगी अगले रोज बहु कहती है अरे क्या हो गया मंदिन नहीं जाना क्या किर्टन का वक्त हो रहा है मेरी मधुरवाणे से कानाजी जागते ही और सोते हैं आप तो जानती है ना उनकी भक्ति में कितना मन लगता है मेरा वो क्या है ना अब तब ये ठीक नहीं लग रही है मेरी आराम करूंगी मैं तब ये ठीक नहीं लग रही है अभी तो मितुन के गाने पर नाच रही थी आप और आप बोल रहे हैं कि तप्या ठीक नहीं लग रही अरे भक्ती में मन लगा लो सासुमा उपर जाना है क्या मूँ दिखाओगी आप हाँ सास को बहु की बात पर गुस्ता आजाता है मैं क्या मूह दिखाऊंगी इसकी चिंदा तो ना वकर समझी अपने मूह की चिंदा कर जो ये पीले पीले दाट लेकर हर जग पहुँ जाती है पता है लोग कित्ना मजाग बनाते है ना जी ना मैं नहीं जाना कहीं तेरे साथ तो ये बात है, कोई ना, मत जाओ, मैं अपने कमरे में ही बैठ कर भक्ति कलूँगी, उपर वाला दाथ थोड़ी ना देखता है, मन देखता है, भाव ना देखता है, और अरा बस बस, तू सब कुछ दिखा बस ये, सफेद चमकदा दाथ ना दिखाना किसी को है, जा यहां से बहो को सास की बात का कोई फर्त नहीं पड़ता, वो तो जैसी थी, वैसी ही रह जाती है, सुबह नहा कर, किचन में खाना बनाना, फिर खाना खाना, किर्टन बजन करना, और सो जाना, एक दिल मा जी, मैं सहल की घर जा रही हूँ, शाम को लेट आउंगी हो, हो, तो जाना, मैंने कौन सा तिर यार तिकानी है, गर पर बैठ कर, रंजना सहल की घर जाती है, जहां वो पार्टी में जाने की तैयारी कर रही होती है, आरे शिखा, कहा जाने की तैयारी कर रही है, मैं गलत वक्त पर आ गई, क्या अरे नहीं यार उन्ता से यह वक्त पर आई है मैंने यह साड़ी और जूलरी निका लिए यार शाम को इनके आफिस के एक पार्टी में जाना है बताना कैसा लग रहा है यह सब नहीं यार इस ट्रेस के साथ तो वो वाले जूलरी अच्छी लगेगी हाँ, हाँ, सही बोल रहे है, मैंने ध्यान ही नहीं दिया बिसे तो हमेशा से मस्त फैशन सेंस रखती है तो तो बड़ा जाती होगी नँ पती के साथ पार्टी में रंजना कुछ नहीं भोलती, बस सोचती है कि यार काशी बात सही हो जाती पर मैं क्यों नहीं जाती पार्टी में, क्या इन लोगों की कोई पार्टी होती नहीं होगी रंजना घर आती है और रात में पती से सवाल करती है एक बात बताईए, आप मुझे किसे पार्टी में क्यों नहीं ले जाते क्या आपकी यहां ओफिस में पार्टी नहीं होती पती बिचेरा क्या कहता कि दाथ पीवे है तुम्हारे इसलिए आरे कोई पार्टी होती नहीं हम लोगों के ओफिस में तो कहां से लेकर जाओं और मारकेट, मॉल, कहीं विकेंड घूमना, कहीं तो अरे यार सारे हफते में एक चुट्टी मिलती है तो सुचता हूँ कि आराम ही कर लो क्यों रंजना मन मार के रह जाती है पहले कभी सास के साथ मंदिर जाया करती थी लेकिन वो भी सास ने ले जाना बंद कर दिया घर बैठी बैठी रंजना बूर हो जाती है तब ही उससे आइडिया आता है और हूँ पाई के जाने का सोचती है सासु मा दो दिनों के लिए ममे के घर जा रही हूँ अच्छा ठीक है आराम से जा और हाँ मा से कुछ अच्छी आदत सीख कराना कि क्या से शरीर के हर बाग कितना दाथों के सफाई भी ज़रूरी होती है समझी शुरू हो गई ना वो लोग आपकी तरह नहीं है कि छोटी छोटी बाद का बतंगड बना दे उन लोगों के लिए मैं माईने रखती हूँ ना कि मेरे पीले पीले दाथ रंजना मा को बिना बताए उन लोगों को सप्राइज देती है लेकिन जैसी ही वो दरवाजे पर पहुँचती है अंदर देखती है कि घर वाले कहीं जा रहे होती है अब मा काश रंजना दिदी के दाथों वाली प्रॉब्लम नहीं होती तो वो भी हम लोगों के साथ चलती ना बुआ जी की बेटी की शादिवे हाँ बेटा लेकिन अब उसे कौन समझाए क्यों उसको उसके पेले दाथ नहीं दिखते लेकिन उसके आसपास की लोगों को कितना इंबरेसिंग फील कराते है मुझे तो कितनी बार उसके स्कूल की टीचर ने शिकायत की कि उसके साथ कोई लड़के बैटना भी नहीं चाती और ना ही कॉलेज में कोई उससे बात करना चाता था लेकिन पता नहीं क्यों उससे ये बात समझ में ही नहीं आती कोई कमी नहीं उस लड़की में बस यही के दाथ पिले है वो तो भला हो जीजाजी और उनकी मा का जो दीदी को जैसी है वैसे ही रखा हुआ है रंचना को अपने घरवालों की बात सुनकर बहुत दुख होता है वो सोचती है कि वो क्या करे लेकिन फिर वो सीधा डंटिस्ट के पास जाती है अपने दाथ चमकाती है और कसम खाती है कि वो रोज ब्रश करेगी और क्या हो गया तुम तो दो दुनों के लिए गई थी ना पर कोई ना अच्छा है चलो आ गई तो रेंजना सास के सामने आकर खड़ी हो जाती है और पूरी स्माइल करती है उसके चमकदार दातों को दिखाती हुई माम मुझे माफ कर दीजिए मैंने आप लोगों को बहुत एंबरेसिंग फिल करवाया मैं आज से रोज ब्रश करूँगी